जय श्री महाकाल दोस्तों, ज्योतिष जगत के संघ में आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल वास्तु के हिसाब से घर में money plant रखने का शौक बहुत से लोगों में देखने को मिलता है, लेकिन कई लोग यह नहीं जानते कि धन देने वाला money plant यदि गलत जगह रख दिया तो वो दरिद्रता का भी कारण बन सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि money plant का पौधा आपको घर के किस हिस्से में नहीं रखना चाहिए और money plant लगाते वक्त कौन कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ज्योतिष जगत से जुड़े अन्य वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, money plant के बारे में ऐसी मान्यता है कि यह जिस घर में रहता है उसमें कभी भी पैसों की कमी नहीं आती। money plant के बारे में एक और बात अक्सर सुनने को मिलती है कि यदि किसी के यहाँ से चोरी से money plant लाकर अपने यहाँ लगाए तो घर में खूब बरकत होती है। दोस्तों, money plant के पौधे के बारे में ऐसी कुछ रोचक जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। दोस्तों, पहली जानकारी ये है कि money plant के पौधे के बारे में ये जो धारणा है कि सिर्फ चोरी के money plant से ही घर में बरकत होती है, ये सरासर गलत है। आप कहीं से भी money plant का पौधा ला सकते हैं या उसकी डाल ला सकते हैं और अपने घर में लगा सकते हैं। दोस्तों, दूसरी जानकारी ये है कि money plant का पौधा पानी में भी वृद्धि कर सकता है और गमले में मिट्टी में भी वृद्धि कर सकता है, इसलिए आपको भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। आप कांच की बोतल या गमले में किसी में भी money plant का पौधा लगा सकते हैं, लेकिन यदि कांच की बोतल में आपने money plant का पौधा लगाया है तो हर पंद्रह दिन बाद आपको इसका पानी बदलना पड़ेगा। दोस्तों, तीसरी जानकारी ये है कि money plant की बेल को हमेशा ऊंचाई की ओर बढ़ते हुए ही रखना है। आप इसके लिए धागे या रस्सी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान रहे कि money plant की बेल लटकती हुई नहीं होना चाहिए और जमीन पर तो बिल्कुल भी स्पर्श नहीं करना चाहिए। दोस्तों, money plant का पौधा यदि आप शुक्रवार के दिन घर में लाए तो बेहतर है। कई लोगों के यहाँ money plant इतना बढ़ जाता है कि उसे कटाई छटाई भी करनी पड़ती है। तो दोस्तों, money plant की यदि कटाई करना हो तो शुक्रवार के अलावा आप किसी भी दिन कर सकते हैं। दोस्तों, money plant के पौधे के साथ यदि दूसरे गमले में तुलसी का पौधा रख दे तो धन संबंधित बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होते हैं। इसलिए जिस घर में money plant हो वहां तुलसी का एक पौधा भी अवश्य होना चाहिए। दोस्तों, कई लोग money plant का पौधा घर में कहीं भी रख देते हैं। दोस्तों, money plant का पौधा सिर्फ उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में ही रखें। इसके अलावा तेज धूप और अधिक बारिश से इसे बचाना चाहिए। दोस्तों, कई लोग money plant का पौधा घर की बाथरूम में या किचन में रख देते हैं, जो बिल्कुल गलत है। money plant को कभी भी बाथरूम या किचन में न रखें और न ही घर में डस्टबिन के पास या गंदी जगह में इस पौधे को रखें। इससे पारिवारिक रिश्तों में दरार आ सकती है तथा आपसी मनमुटाव हो सकता है।
दोस्तों, वैसे तो हर दूसरे तीसरे दिन money plant में पानी देना चाहिए, लेकिन शुक्रवार के दिन आप money plant में पानी अवश्य दें। तो दोस्तों, ये थी money plant से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। वास्तु के अनुसार money plant का पौधा धन में वृद्धि करता है और मान सम्मान बढ़ाता है, इसलिए वास्तु शास्त्र में इस पौधे का विशेष महत्व है। money plant की यदि अच्छे से देखभाल की जाए तो ये चालीस से पैंतालीस दिन में आपको शुभ परिणाम देने लग जाता है और जैसे जैसे money plant में वृद्धि होती है वैसे वैसे आपके घर की बरकत बढ़ने लगती है। तो दोस्तों, यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ज्योतिष और वास्तु से संबंधित वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। ज्योतिष से संबंधित यदि आपका कोई सा प्रश्न है तो हमारे चैनल के नए वीडियो पे कमेंट अवश्य करें। अगले अंक में आपको ज्योतिष से संबंधित अन्य जानकारियां भी दी जाएगी। तब तक के लिए जय श्री महाकाल।